श्री रामचंद्र जी ने सम्मुख खड़े हुए पवन पुत्र Hanuman से स्वयं कहा, मैं तुम्हें आत्मा, अनात्मा और परमात्मा का तत्व बताता हूँ, सावधान होकर सुनो। जलाशय में आकाश के तीन भेद स्पष्ट दिखाई देते हैं। एक महाकाश जो सर्वत्र व्याप्त है, दूसरा जलावच्छिन्न जो केवल जलाशय में ही परिमित है, और तीसरा प्रतिबिंबाकाश जो जल में प्रतिबिंबित है। जैसे आकाश के तीन बड़े बड़े भेद दिखाई देते हैं, उसी प्रकार चेतन भी तीन प्रकार के हैं। एक तो बुद्धिवच्छिन्न चेतन जो बुद्धि में व्याप्त है, दूसरा जो सर्वत्र परिपूर्ण है, और तीसरा जो बुद्धि में प्रतिबिंबित होता है, जिनको आभास चेतन कहते हैं। इनमें से केवल आभास चेतन के सहित बुद्धि में ही कर्तृत्व है, अर्थात चिदाभास के सहित बुद्धि ही सब कार्य करती है। किंतु अज्ञजन भ्रांतिवश निर्वच्छिन्न निर्विकार साक्षी आत्मा में कर्तृत्व और जीवत्व का आरोप करते हैं, अर्थात उसे ही कर्ता भोक्ता मान लेते हैं। हमने जिसे जीव कहा है उसमें आभास चेतन तो मिथ्या है, क्योंकि सभी आभास मिथ्या ही हुआ करते हैं। बुद्धि अविद्या का कार्य है और परब्रह्म परमात्मा वास्तव में विच्छेद रहित है, अतः उसका विच्छेद भी विकल्प से ही माना हुआ है। इसी प्रकार उपाधियों का बाध करते हुए साभास अहम रूप अविच्छिन्न चेतन जीव की तत्वमसि तू वह है आदि महावाक्यों द्वारा पूर्ण चेतन ब्रह्म के साथ एकता बतलाई जाती है। जब महावाक्य द्वारा इस प्रकार जीवात्मा और परमात्मा की एकता का ज्ञान उत्पन्न हो जाता है, उस समय अपने कार्यों सहित अविद्या नष्ट हो ही जाती है, इसमें कोई संदेह नहीं। मेरा भक्त इस उपर्युक्त तत्व को समझकर मेरे स्वरूप को प्राप्त होने का पात्र हो जाता है। पर जो लोग मेरी भक्ति को छोड़कर शास्त्र रूप गड्ढे में पड़े रहते हैं, भटकते रहते हैं, उन्हें सौ जन्मों तक भी न तो ज्ञान होता है और न मोक्ष ही प्राप्त होता है। हे अनघ, ये परम रहस्य मुझ आत्मस्वरूप राम का हृदय है और साक्षात मैंने ही तुम्हें सुनाया है। यदि तुम्हें इंद्रलोक के राज्य से भी अधिक संपत्ति मिले तो भी तुम इसे मेरी भक्ति से हीन किसी दुष्ट पुरुष को मत सुनाना। Adhyatm Ramayan में परम पूज्य hanumanji और श्री रामचंद्र का ये बहुत ही सुंदर संवाद व्यक्त किया गया है। ये क्लिष्ट हिंदी में है, लेकिन जस का तस Adhyatm Ramayan में जैसा इसे लिखा गया है वैसा हमने आपके समक्ष प्रस्तुत किया। माना जाता है कि Shriram हृदय के तौर पर या Shriram के मन की बात के तौर पर इसे जाना जाता है और ये समस्त ज्ञानों का सार है। भगवान Shriram बता रहे हैं कि उनकी अनन्य भक्ति और स्वरूप को कोई कैसे प्राप्त कर सकता है। जय Shriram, जय वीर hanumanji.